दोस्तों, जब भी हम YouTube के लिए कोई भी वीडियोस बनाते हैं तो हमारी सबसे ज़्यादा परेशानी होती है कि हमें बैकग्राउंड नॉइज़ का बहुत ही ध्यान रखना होता है। यानी जब भी मैं अपनी वीडियोस को पहले शूट किया करता था तो मुझे फ़ैन बंद करना पड़ता था या फिर आसपास में अपने कमरे को पूरा पैक करना पड़ता था ताकि बाहर से कोई भी नॉइज़ अंदर ना आए। और कभी-कभी अगर ऐसी नॉइज़ आ भी जाती थी तो उस पार्ट को मुझे कट करना पड़ता था। लेकिन अब आज की डेट में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको एक ऐसे टूल के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने बैकग्राउंड नॉइज़ को बिल्कुल रिमूव कर सकते हैं। अगर आपने अपनी वीडियोस को कहीं ऐसी जगह शूट किया है जिसके बैकग्राउंड साइड में बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ जनरेट हो रही है तो उसे आप बहुत ही आसान तरीके से रिमूव कर पाएंगे। तो आइए जानते हैं कैसे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहूँगा जो कि हमने केदारनाथ यात्रा करते समय शूट किया था। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने दो वीडियोज़ हैं, वीडियो 1 और वीडियो 2। वीडियो 1 हमारी ओरिजिनल वीडियो है और वीडियो 2 के अंदर हमने अपनी ऑडियो को इन्हेंस किया है। तो दोनों को ही मैं एक बार आपको प्ले करके सुनाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको वीडियो 1 प्ले करके सुनाता हूँ।
और हम आ गए हैं सोनप्रयाग और आज हम चढ़ाई करने जा रहे हैं केदारनाथ की। देखो,
तो ये आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर काफ़ी ज़्यादा नॉइस है। अब हम प्ले करते हैं अपनी वीडियो 2 को जिसमें हमने अपनी ऑडियो को इन्हेंस किया है।
और हम आ गए हैं सोनप्रयाग और आज हम चढ़ाई करने जा रहे हैं केदारनाथ की। देखो आगे हम कब तक पहुंचते, भीड़ बहुत है यहाँ पे।
तो दोस्तों, पहली वाली वीडियो में आपने देखा कि इसमें बहुत ज़्यादा नॉइस था, यानी बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा शोर था, और दूसरी वीडियो में हमने इसको बिल्कुल क्लियर कर दिया। तो अब ये कैसे कर सकते हैं आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको अपने फिल्मोरा को ओपन कर लेना है और फिल्मोरा ओपन करने के बाद यहाँ से आपको अपनी वीडियो को सिलेक्ट करना है। तो जैसे मान लीजिए हमारी जो वीडियो है, हम अपनी वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके बाद अपनी वीडियो को यहाँ पर इंपोर्ट कर लीजिए। इंपोर्ट करने के बाद आपको सबसे पहले अपनी वीडियो में से ऑडियो को अलग करना होगा। तो अलग करने के लिए आपको इस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा डिटेक्ट ऑडियो का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो आपकी अलग हो गई है और यहाँ पर ऑडियो आपकी अलग हो गई है। सबसे पहले आपको इसे MP3 में एक्सपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको दिखाई देगा MP3। MP3 को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं माई ऑडियो आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो भी नाम देना चाहें वो यहाँ पर नाम दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इसको नाम दे देते हैं केदारनाथ ऑडियो और उसके बाद हम यहाँ पर इसे एक्सपोर्ट कर देते हैं। जैसे हम इसे एक्सपोर्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी ऑडियो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। अब इसके बाद हम इसे क्लोज करेंगे और अब हमें जाना है एक वेबसाइट के ऊपर और यहाँ से हम अपना ब्राउजर ओपन करके यहाँ पर टाइप करेंगे Adobe podcast. यहाँ पर आपको इनहेंस स्पीच फ्रॉम एडोब का ऑप्शन दिखाई देगा। इस दूसरे वाले लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपको ध्यान रहे सबसे पहले आपको इसे लॉगिन करना होगा। तो हमने ऑलरेडी इसे जीमेल आईडी से लॉगिन कर रखा है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, चूज फाइल पर क्लिक करना है। चूज फाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी ऑडियो को सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर हमारी जो ऑडियो है हम यहाँ से उसे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं केदारनाथ ऑडियो के नाम से हमने यहाँ पर जो ऑडियो एक्सपोर्ट की थी वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। इसको सेलेक्ट करके हम यहाँ पर ओपन करेंगे।
और जैसे आप इसे यहाँ पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये अपलोडिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी और इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्हेंसिंग स्पीच का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर आप ऑडियो को आराम से इन्हेंस कर सकते हैं। अगर आप वीडियो के साथ इसको इन्हेंस करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इसको अपग्रेड करना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको सजेशन दूंगा, अगर आप इसे फ्री में यूज़ करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली ऑडियो को वीडियो से अलग कर लीजिए और ऑडियो को यहाँ पर इन्हेंस कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी ऑडियो इन्हेंस हो चुकी है। आप चाहें तो यहाँ पर इसे प्ले करके सुन सकते हैं। हमें डायरेक्टली डाउनलोड वाले सेक्शन पर क्लिक करना है, यानी डाउनलोड वाले बटन पर हमें सिंपल क्लिक कर देना है। जैसे हम डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारी जो ऑडियो होगी वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी और अब हमें उस ऑडियो को रिमूव करके उसकी जगह इस ऑडियो को यहाँ पर सेट कर देना है। तो इसके लिए हम वापस से अपनी वंडरशेयर फिल्मोरा पर आ जाएंगे और उसके बाद इस ऑडियो को यहाँ पर सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। और जहाँ पर हमारी ऑडियो डाउनलोड हुई है हम डाउनलोड सेक्शन पर जा करके अपनी उस ऑडियो को सेलेक्ट करके यहाँ पर ओपन कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी ऑडियो यहाँ पर आ चुकी है। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप इसके नीचे सेट कर दीजिए और इसके बाद आप यहाँ पर प्ले करके इसे सुन सकते हैं।
और हम आ गए हैं सोनप्रयाग और आज हम चढ़ाई करने जा रहे हैं।
तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पर हमारी जो ऑडियो थी वहाँ पर बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, यानी हमने अपनी ऑडियो में जितना भी बैकग्राउंड नॉइस था वो यहाँ से रिमूव कर लिया है। अब आपको सिंपल करना क्या है, सीधे एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपने सुविधा अनुसार जिस भी एक्सटेंशन में आप इसे एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उस एक्सटेंशन को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं आपको सजेशन करूंगा आपको MP4 को ही सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर आप अपनी वीडियो का कोई भी नाम दे सकते हैं और सीधे एक्सपोर्ट वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो ऑडियो थी वो यहाँ पर इनहेंस हो जाएगी और इसके साथ साथ आपकी वीडियो यहाँ पर कम्प्लीटली इनहेंस ऑडियो के साथ मर्ज हो जाएगी और उसके बाद आप इसे आसानी से कहीं पर भी अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने ऑडियो में से नॉइज़ को प्रॉपर तरीके से क्लियर कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।